Hello students, welcome to my channel home science exam master. आज हम लोग अपने प्रश्न जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है उसमें आगे बढ़ते हुए देखेंगे। आज का पहला प्रश्न है, प्रस्थापित आवाज़ का अधिकतम दाब दबाव होना चाहिए 80 से 90 डेसिबल, 100 से 110 डेसिबल, 60 से 70 डेसिबल या 110 से 120 डेसिबल। जो जो प्रस्थापित आवाज़ है, जो जो मतलब कि हम बोलते हैं या सामान्य जो आवाज़ है, उसका अधिकतम दबाव कितना होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, 80 से 90 डीबी, क्योंकि ये सब जो है ये सब अधिक है और ये उससे भी ज़्यादा क्या है, कम है। ठीक है, क्या है, उससे भी ज़्यादा कम है। तो जो ये 80 से 90 डीबी होना चाहिए, विभिन्न संरक्षणों एवं अध्ययनों के द्वारा ज्ञात हुआ है कि 100 डेसिबल ध्वनि, अगर हम 100 डेसिबल की ध्वनि सुनते हैं, कितना, 100, 100 डीबी की ध्वनि सुनते हैं तो व्यक्ति के स्वास्थ्य पर उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि निरंतर 85 डेसिबल तक की भी ध्वनि अगर आप लगातार तीव्रता की ध्वनि को भी स्वास्थ्य पर, मतलब लगातार आप सुन रहे हैं तो स्वास्थ्य पर उसका भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। तो कुछ वैज्ञानिकों ने ऐसा माना है कि इस तथ्य को शोर की सीमा 75 से 85 डेसिबल होनी चाहिए। 75 से कितना, 85 डेसिबल होनी चाहिए। तो जो इसमें जो सबसे सटीक आंसर हमको मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सटीक है कि 80 से 90 डेसिबल। ठीक है, उससे तो मतलब अधिक तो होना ही नहीं चाहिए। तो 80 से 90 डेसिबल यहाँ ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट होता है। बच्चों के समानांतर खेल किस आयु के लक्षण हैं? समानांतर खेल मैंने आपको बताया था क्या होता है, एक ही समय में अगर जैसे कई बच्चों को अलग-अलग खिलौने लेकर के बिठा दिया जाए तो वो अपना खिलौना लेने में व्यस्त रहेंगे, दूसरे बच्चे अपने खिलौने से खेलने में व्यस्त रहेंगे। तो वही क्या है, वही क्या है, समानांतर खेल होता है। तो किस आयु के लक्षण हैं? 1 से 3 वर्ष के, 4 से 6 वर्ष के, 6 से 8 वर्ष के या 8 से दस, दस वर्ष के। तो ये बच्चों में जो समानांतर खेल है वह क्या है, कौन से, किस आयु के लक्षण है, वो 4 से 6 वर्ष की आयु के लक्षण है। ऑप्शन नंबर बी जो होता है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो खेल क्या है, अगर पूछा जाए कि खेल कैसी प्रक्रिया है, तो खेल क्या है, यूनिवर्सल एक क्रिया है, मतलब यूनिवर्सल क्रिया है, मतलब सार्वभौमिक प्रक्रिया है। जब से व्यक्ति के अस्तित्व के बारे में इतिहास गवाही देता है तब से उसकी खेल की प्रवृत्ति की जानकारी भी देता है। बालक के विकास में खेल का बहुत अधिक महत्व है। 4 से 6 वर्ष की आयु के बच्चों के अंदर कौन सी समानांतर खेल की आयु है? अगर समानांतर खेल की आयु अगर पूछा जाए तो आंसर क्या होगा, 4 से 6 वर्ष हो जाता है। किसी वस्तु की कार्य प्रणाली को बता, बताना है, प्रतिपादन करना है, लक्ष्य है, संचार है या कुछ भी नहीं। तो अगर किसी भी वस्तु की कार्य प्रणाली मतलब उसका मेथड हम बता रहे हैं तो वह क्या कहलाता है? वह प्रतिपादन कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाता है। वह क्या कहलाता है? प्रतिपादन कहलाता है, जिसको हम कहते हैं डिमॉन्स्ट्रेशन कहलाता है। प्रतिपादन भी क्या होता है? दो प्रकार का होता है। दो प्रकार का होता है, एक होता है पद्धति प्रतिपादन और दूसरा होता है हमारा परिणाम प्रतिपादन। क्या कौन सा परिणाम? पद्धति और परिणाम दो प्रकार के प्रतिपादन होते हैं। अगर हम कहें तो एक तो हमारा है मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन और दूसरा है हमारा रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन। तो मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन में पूरी विधि बताई जाती है कि किस तरह से हमको कार्य को करना है, और परिणाम डिमॉन्स्ट्रेशन जो परिणाम वाला है उसमें जो आपका रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन में है, मतलब इसमें कोई भी काम जो हो रहा है उसका परिणाम क्या हो रहा है वो उसमें वो बताया, आपको परिणाम बताया जाता है। देखिए और विश्वास कीजिए कि भावना से ही प्रतिपादन का मुख्य, अगर पूछा जाए कि प्रतिपादन का सिद्धांत क्या है, तो प्रतिपादन का जो मुख्य सिद्धांत है वो देख कर विश्वास करना है। जैसे अगर हमारे साथ किसी चीज़ को कोई करके दिखाएगा तो वो चीज़ें ज़्यादा प्रभावी होती हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए जो है वह करेक्ट हो जाता है। पुरकिंजे तंतु होते हैं, कहाँ होते हैं? हृदय में, वृक्क के नेफ्रॉन में, मस्तिष्क में या त्वचा में। तो जो पुरकिंजे तंतु हैं वह होते हैं हमारे हार्ट में, हृदय में। ऑप्शन नंबर ए जो होता है वह करेक्ट हो जाता है। ये कहाँ उपस्थित होते हैं? हृदय में उपस्थित होते हैं। और ये तंतु हृदय में एक किसकी तरह, एक नेटवर्क की तरह कार्य करते हैं, एक जाल की तरह कार्य करते हैं। हम्म, और <clears throat> यह हृदय की एंटीवेंट्रिकुलम नोड से उत्पन्न संवहन सिग्नल को ग्रहण करते हैं और, और जो उसके साथ में ग्रहण करते हैं, साथ ही दाएँ और बाएँ निलय की उद्दीपित करते हैं। किसको? दाएँ निलय को और बाएँ निलय को, ठीक है, दाएँ निलय को और बाएँ निलय को क्या करते हैं? उद्दीप, उद्दीपित करने का कार्य करते हैं, जिससे कि हृदय की रक्त के पंप करने में सहायता मिलती है। जब उद्दीपन स्टिमुलेशन होता है तो हृदय क्या होता है? ब्लड को तेजी से पंप करता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो पुरकिंजे के तंतु हैं वह किसमें पाए जाते हैं? वह हृदय में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है वह आपका करेक्ट हो जाता है। इंसुलिन का स्रावण होता है यकृत द्वारा, अग्नाशय द्वारा, जठर द्वारा, जिह्वा द्वारा। तो इंसुलिन का स्रावण किस, किसके द्वारा होता है? तो इंसुलिन का जो स्रावण होता है वह अग्नाशय के द्वारा होता है, अर्थात पेंक्रियाज के द्वारा होता है। और जो है इंसुलिन क्या है? एक पेप्टाइड हार, हार्मोन है जो अग्नाशय की अंतःस्रावी भाग लैंगरहंस की दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं से स्रावित होता है। प्रश्न यहाँ से डायरेक्ट पूछा जाता है कि अग्नाशय के अंतःस्रावी भाग के लैंगरहैंस की दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं से स्रावित होता है। और यह कर, यह क्या करता है? यह शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को नियंत्रित करने का कार्य करता है। अगर यहाँ पर इंसुलिन सही प्रकार से कार्य नहीं करता तो हमारी ब्लड शुगर लेवल क्या हो जाती है? रेज हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पर इंसुलिन का स्रावण होता है कहाँ? अग्नाशय की, जो हमारा अग्नाशय है उसके अंतःस्रावी भाग लैंगरहैंस की दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं से होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये बिल्कुल एकदम पूरा मैंने बता दिया कि सिर्फ अग्नाशय ही ना आप जाने और भी सारी चीजें जानते रहे कि कहाँ कहाँ से होता है। शिशुओं की ग्रास्पिंग, रूटिंग और सकिंग को क्या कहते हैं? इंस्टिंक्ट इंस्टिंक्ट कहते हैं, ट्रेट कहते हैं, कंडीशंस रिफ्लेक्स कहते हैं या एडॉप्टिव रिफ्लेक्स कहते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर कौन सा रिफ्लेक्स है? ये एडेप्टिव रिफ्लेक्स होता है। इसमें क्या होता है कि जैसे मतलब जब हम छूते हैं, जैसे पाम हथेली हथेली पर जब छुएंगे तो बच्चा उसको पकड़ लेगा। तो इस तरह से जो रूट वाला है कि मतलब बच्चा एक करवट करने पर फिर किस तरह से रिएक्शन पूरे पैर को अपने बॉडी को इस तरह से सिकोड़ लेता है, वही चीज़ें जो हैं वो आपकी ग्रास्पिंग, रूटिंग और सकिंग को क्या कहते हैं? एडेप्टिव रिफ्लेक्टिंग रिफ्लेक्स जो आप रिफ्लेक्स कहते हैं। और उसमें जैसे जो सकिंग की प्रक्रिया है वो किसमें ज़्यादा देख देख अगर जैसे बच्चों के होठ को छूते हैं तो क्या करता है, वो चूसना प्रारंभ कर देता है ना। तो ये क्या हो जाता है ग्रास्पिंग में क्या, जैसे हमने पाम पे हाथ रखा तो उंगली प्रभावित कर लेता है। रूटिंग में क्या, एक तरफ गर्दन को मोड़ लेता है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो क्या है आपकी एडेप्टिव रिफ्लेक्स के अंतर्गत आती हैं। तो स्पॉक महोदय एक थे, उन्होंने अध्ययन किया कि जो शिशु स्तनपान करता है उसमें चूसने की सहज प्रक्रिया उसमें चूसने की सहज प्रक्रिया अन्य बच्चों की अपेक्षा अधिक पाई जाती है। तो यह एक मतलब जैसे एडॉप्ट एडॉप्ट कर लिया उसी तरह से हम उस कर रहे हैं तो बच्चा इस तरह से रिएक्शन देता है, रिफ्लेक्ट करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ग्रास्पिंग से, रूटिंग से, सकिंग से डायरेक्ट प्रश्न आते हैं और यहाँ पर आप इसको इसको रट लीजिए कि एडाप्टिव रिफ्लेक्स तो है ही, लेकिन कौन सा एडॉप्टिव रिफ्लेक्स है। नेक्स्ट है हमारा लाल ग्रंथियों के एंजाइम पाचन करते हैं। किसका पाचन करते हैं? वसा का, प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का या विटामिन का। तो जो लाल ग्रंथियों के एंजाइम है वो किसका पाचन करेंगे? क्योंकि हम जानते हैं कि मुख में ही किसका पाचन आरंभ हो जाता है, कार्बोहाइड्रेट का। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाता है कि ये किसका पाचन करते हैं, या कार्बोहाइड्रेट का पाचन करते हैं। और लार का जो मुख्य कार्य है वो मुंह की झिल्ली और जीभ को गीला रखना है ताकि हमें बोलने में असुविधा ना हो। लार में उपस्थित एमाइलेज नामक एंजाइम भोजन की उपस्थिति कार्बोहाइड्रेट को चीनी में बदल देता है। मतलब कार्बोहाइड्रेट को किस में बदल देता है? ग्लूकोज में बदल देता है। हमारे मुंह में लार तीन ग्रंथियों के द्वारा स्रावित की जाती हैं। पहला जो सबसे बड़ा भाग होता है उसको पैरोटिड ग्लैंड कहते हैं। दूसरे भाग को हम क्या कहते हैं? सबमेडुलर ग्लैंड कहते हैं। और तीसरे भाग को सबलिंगुअल ग्लैंड कहते हैं। तो इस तरह से तीनों ग्लैंड के बारे में भी बता दिया। अब नेक्स्ट है हमारा, पाँच वर्ष के बालक कागज़ को कैंची से एक सीधी रेखा में काटने योग्य होता है। यह कौशल है, ये कैसा कौशल है? स्थूल क्रियात्मक है कौशल है, सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल है, तकनीकी कौशल है या उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है कि पाँच वर्ष का बालक अगर सीधी रेखा में कैंची से काट रहा है तो बहुत इजी टास्क तो है नहीं। तो ये कौन सा सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल है? ये क्या ऑप्शन नंबर बी जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है कि सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल है कि अगर बच्चा सीधी रेखा को सीजर से काटने का कार्य कर रहा है। ठीक, <clears throat> क्रियात्मक विकास को चालक विकास, गत्यात्मक विकास भी कहते हैं। क्रियात्मक विकास के अंतर्गत हाथ, पैर एवं शरीर के अन्य भागों में मांसपेशियों का समन्वय, गति एवं उनकी शक्ति निहित होती है। नेक्स्ट है हमारा मोती पिरोने में आवश्यकता है समस्त पेशीय कुशलता की, छोटी पेशीय कुशलता की, ने, नेत्र समन्वय की या फिर आपकी नेत्र हस्त समन्वय की। तो मोती पिरोने में आवश्यकता किस चीज की होती है? नेत्र की और हस्त की, क्योंकि आँखों से मोती को के छेद को देखेंगे और हाथों से उसको पिरोएंगे। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट हो जाता है। सभी समूहों के बालक दो से पाँच वर्ष की आयु में छोटे तथा बड़े मोती पिरोने का कार्य कर सकते हैं। आयु वृद्धि के साथ साथ मोती पिरोने की गति में भी वृद्धि हो, वृद्धि हो जाती है। मतलब जैसे जैसे अगर आप बड़े होते हैं तो वैसे वैसे आपके जो जो सूक्ष्म कौशल जो क्रियाएँ हैं वो क्या होती हैं, बढ़िया इन्हेंस होती जाती हैं। तो जैसे जैसे बड़े होते हैं, आयु होता है, एक्सपीरियंस होता है, मैचुरेशन होता है आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं, तो उसमें क्या होता है आपके काम में और भी ज़्यादा फाइननेस आ जाते हैं, स्किल डेवलपमेंट हो जाता है। तो यहाँ पर मोती पिरोने में किसकी आवश्यकता होती है? नेत्र व हस्त समन्वय, मतलब आँखों और हाथों के कोऑर्डिनेशन की जरूरत होती है। किस हार्मोन में आयोडीन होता है? ग्रोथ हार्मोन, थायरोक्सिन, इंसुलिन या एड्रेनालिन। तो किस किसमें आपका थायरोक्सिन मतलब आयोडीन होता है? तो वह थायरोक्सिन नामक जो हमारा हार्मोन है, थायराइड ग्लैंड से जिसकी उत्पत्ति होती है, तो उसमें क्या होता है, आयोडीन होता है। क्योंकि जब भोजन के द्वारा आयोडीन की पूर्ति नहीं हो पाती तो दैनिक क्रियाकलापों को संपन्न करने के लिए थायराइड ग्लैंड जो है हमारी, उससे क्या होता है, थायराइड ग्लैंड से को थायरॉक्सिन नामक हार्मोन के स्रावण हेतु अधिक कार्य करना पड़ता है। फलतः थायराइड ग्रंथि की कोशिकाएँ निरंतर विभाजित होती रहती हैं और ग्रंथि बढ़कर एक गांठ के रूप में का रूप ग्रहण कर लेती है। इसी गांठ को घेघा या गलकंड भी कहते हैं। तो ग्वाइटर के लिए भी हमारा जो ये थायराइड ग्लैंड है, जो थायरॉक्सिन नामक हार्मोन है, ये भी क्या है, उत्तरदायी है। अगला प्रश्न है हमारा फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री में है, स्वास्थ्य शिक्षा और शारीरिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य हैं। क्या है? राष्ट्र के विकास हेतु, परिवार के विकास हेतु, सामाजिक आदतें एवं अभिवृत्तियों के विकास हेतु या उपरोक्त सभी। तो ये स्वास्थ्य शिक्षा और शारीरिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य क्या है? सामाजिक आदतों एवं अभिवृत्तियों हेतु। ठीक है, स्वास्थ्य शिक्षा और शारीरिक शिक्षा का जो जो उद्देश्य है वो क्या है? सामाजिक आदतों और शारीरिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य हेतु ही ये अभिवृत्तियों <clears throat> प्रमुख उद्देश्य सामाजिक आदतों एवं अभिवृत्तियों के हेतु स्वास्थ्य शिक्षा है। मनुष्य में आदतें निरंतर अभ्यास के कारण पड़ती हैं। जो हम जो भी कार्य रेगुलर करने लगते हैं तो उससे क्या होता है, हम कहते हैं ये हमारी आदत बन गई है। भविष्य में ये आदतें ही मानव प्रकृति का रूप धारण कर लेती हैं। अतः बचपन से ही बालक के अंदर स्वास्थ्य आदतों का समावेश कराना माता पिता की पुनीत कर्तव्य है। बालक की यही स्वस्थ आदतें बड़े होने पर स्वस्थ जीवन का आनंद प्रदान करती हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक सम्मेलन में स्वास्थ्य को इन शब्दों में परिभाषित किया गया था, शरीर के रोगी से मुक्त दशा स्वास्थ्य नहीं, बल्कि व्यक्ति के स्वास्थ्य से तो उसका संपूर्ण शारीरिक, मानसिक व संवेगात्मक कल्याण निहित है। ये डब्ल्यू एच ओ की डिफिनेशन मैंने आपको कई बार बताई है। आई होप कि आपको ये डिफिनेशन बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। और इसी के साथ जो ये प्रश्न था हमारा, स्वास्थ्य शिक्षा और शारीरिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य क्या है, तो वह क्या है? सामाजिक आदतों एवं अभिवृत्तियों हेतु स्वास्थ्य शिक्षा और शारीरिक शिक्षा बनाई गई है। नेक्स्ट है हमारा, एक संतुलित आहार में ऊर्जा अधिकांशतः प्राप्त होती है। किससे होती है? ऊर्जा, एनर्जी की बात कर रहा है। शरीर बनाने वाले खाद्यों से, संरक्षित सब्जियों और फलों से, अनाजों और बाजराओं से, तेल और वसा से। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होता है? अनाजों एवं बाजराओं से। किससे? ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट हो जाता है। ऊर्जा अधिकांशतः प्राप्त होती है, मतलब एनर्जी हमें सबसे ज्यादा कहाँ से मिलती है, ठीक है। तो जो हमारे कार्ब्स हैं, सी एच ओ मतलब कार्बोहाइड्रेट्स हैं, वहां से क्या होता है, हमें एनर्जी मिलती है। आ, तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वह बिल्कुल करेक्ट हो जाता है कि जिस आहार से समुचित वृद्धि, रोगों से रक्षा तथा आवश्यक ऊष्मा ऊर्जा के लिए सभी पोषक तत्वों अर्थात कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज लवण, विटामिन और जल की अपेक्षित मात्रा पूरी हो जाए, उसे हम क्या कहते हैं? संतुलित आहार कहते हैं। प्रत्येक पोषक तत्व में कैलोरी की मात्रा अलग-अलग होती है। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में चार ग्राम, प्रोटीन में चार और वसा में नौ ग्राम कैलोरी ऊष्मा होती है। तो ये तो हमको पता है कि किसमें कितनी कैलोरी होती है। भारतीय संविधान के किस भाग में कहा गया कि राज्य को ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए जिसमें स्त्रियों और बच्चों के स्वास्थ्य और शक्ति का दुरुपयोग नहीं हो? तो ये प्रस्तावना में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, मौलिक अधिकार में या आपातकालीन शक्तियों में। तो बिल्कुल यहाँ पर जो हमारे राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें ये कहा गया कि जो ये जो नीति निर्देशक जो सिद्धांत है हमारे, उनमें क्या भाग चार में है, भाग चार में क्या कहा गया, राज्य को ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए जिसमें स्त्रियों तथा बच्चों के स्वास्थ्य और शक्ति का दुरुपयोग ना हो। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का सिद्धांत की प्रेरणा कर जो ये ये सिद्धांत नीति निर्देशक तत्व है, ये कहाँ से आया, ये आयरलैंड से आया हुआ है, आयरलैंड के संविधान से आया हुआ है और हमारे यहाँ ये निहित हो गया है हमारे संविधान में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट होता है। और जो नीति, जो आपके नीति राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत ये कहाँ पे है, ये भाग चार में है, यहाँ से भी प्रश्न आ जाता है। अगला है ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है, ग्राम स्तर कार्यकर्ता, खंड विकास अधिकारी, सरपंच या कमिश्नर। तो ये जो है हमारा कि ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है, हम सभी जानते हैं कौन होता है, ऑप्शन नंबर सी आपका सरपंच होता है। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत होती है, यह पंचायती राज्य के त्रिसूत्रीय व्यवस्था की पहली संस्था है जो ग्राम स्तर पर कार्य करती है। ग्राम पंचायत एक संवैधानिक संस्था है जो कि एक या अधिक को मिलाकर जिनकी आबादी एक हजार हो बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस हार्मोन का नाम बताइए जो मानव शरीर में रक्त ग्लूकोज स्तर को सामान्य रखता है। कौन है जो मानव शरीर में ब्लड शुगर लेवल को सामान्य बनाए रखता है? एस्ट्रोजन हो गया, कैल्सीटोन, कैल्सीटोनिन हो गया, पैराथायराइड हो गया या इंसुलिन हो गया। तो यहाँ पर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाता है कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो इंसुलिन की हम बात कर रहे हैं। इंसुलिन, इंसुलिन का स्रावण कहाँ से होता है? अग्नाशय से इंसुलिन का स्रावण होता है। इससे पहले वाले प्रश्न में हमने आपको बताया था कि लैंगर हैंस की दीपिकाओं के द्वारा जो बीटा सेल्स हैं वहां से क्या होता है, इसका स्रावण होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट हो जाता है कि मानव शरीर में ग्लूकोज स्तर को सामान्य ये बनाए रखती है। और जो होता है कि मधुमेह जब डायबिटीज होती है तो उस स्थिति में क्या होता है, ऊतकों में ग्लूकोज का ऑक्सीकरण क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीकरण कम हो जाता है तथा रक्त में ग्लूकोज की मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाती है। इसलिए ये जो इंसुलिन अगर हार्मोन है इसका क्या होता है, अल्पस्रावण होता है, तो ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है और यह स्थिति क्या कहलाती है, ग्लाइकोसूरिया की स्थिति। नोट डाउन कर लें आप, यह स्थिति क्या, ग्लाइकोसूरिया की स्थिति कहलाती है। अच्छा, अगर हम पूछें कि एक प्रौढ़ व्यक्ति का रक्त में ग्लूकोज कितना होना चाहिए, तो एक प्रौढ़ व्यक्ति का रक्त में अस्सी से अस्सी से एक सौ बीस आपका M G hundred M L blood में होनी चाहिए। वन ट्वेंटी मतलब एट्टी से वन ट्वेंटी ये क्या है, नॉर्मल रेंज है।
अगला प्रश्न है, तीन दीवार वाले रसोई घर को क्या कहते हैं? तीन दीवार वाला रसोई घर है तो उसको हम क्या कहेंगे? एल आकार का, डी आकार का, तीन दीवार वाला या यू आकार का? तो उसको हम क्या कहते हैं? यू आकार का रसोई घर कहते हैं। इनमें से क्या होता है? एक दीवार पर क्या होता है? खाना बनाने की तैयारी होती है। एक दीवार पर खाना बनाने की तैयारी हुई, दूसरी पर क्या हो जाता है? सिंक हो जाता है, जहाँ पर बर्तन वगैरह धुलते हैं, और तीसरे पर क्या होता है? यहाँ पर भोजन पकाने की व्यवस्था या परोसने का कार्य क्षेत्र होता है। तो इस तरह से ये कौन सा यू आकार का रसोई घर होता है। ठीक, अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा जीवाणु पेप्टिक अल्सर का कारण होता है? पेप्टिक अल्सर का कारण कौन सा जीवाणु होगा? स्टेफिलोकोकस ऑरियस, ई कोलाई और हाइलोबैक्टर पाइलोरी या माइकोबैक्टीरियम। तो पेप्टिक अल्सर ये कहाँ पे होता है? इसमें आमाशय हो, जो हमारा आमाशय है और पक्वाशय है, उसकी झिल्ली में क्या हो जाता है? घाव हो जाता है, वाउंड मतलब घाव हो जाता है, जिसे आपको याद होगा जब अल्सर हो जाता है तो क्या तेल, मसाले, मिर्च ये सब बिल्कुल कम कर दिया जाता है खाने को, ठीक है। तो झिल्लियों में घाव हो जाता है और घाव के कारण को कई छोटे छोटे छेद हो जाते हैं। आमाशय की दीवारों की श्लेष्मिक झिल्लियाँ भी धीरे धीरे गलकर नष्ट होने लगती है। अतः आमाशय एवं पक्वाशय की श्लेष्मिक झिल्लियों का ही पाचन आमाशयिक इसके कारण होने लगता है, जिससे पेप्सिक अल्सर कहते हैं। आ, आ, मतलब उसी का जो ये आपका पेप्टिक अल्सर का जो जीवाणु है, इसका क्या नाम है? इसका नाम है हेलियोबैक्टर, हेलियो पाइलोरी, है, हेलियोबैक्टर पाइलोरी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होता है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा शरीर की विभिन्न मांसपेशियों का विकास है क्रियात्मक विकास, संवेगात्मक विकास, रचनात्मक विकास या सामाजिक विकास। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा क्रियात्मक विकास। शरीर की विभिन्न पेशियों का विकास क्या कहलाता है? क्रियात्मक विकास कहलाता है। क्रियात्मक विकास से तात्पर्य है पेशियों का नियंत्रण जन्म के समय तथा उनके बाद भी कुछ समय तक बच्चे नहीं कर पाते हैं, परंतु धीरे धीरे विकास के साथ साथ पेशियां, पेशीय नियंत्रण विकास की विशेषताएं, मतलब जो जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है वैसे वैसे पेशियों पर नियंत्रण भी होता रहता है। अगर हम बात करें कि जो जो हमारे पेशियों का जो नियंत्रण है या विकास, मतलब विकास की क्या विशेषताएं हैं, कुछ नियम हैं जिनसे चल करके विकास गुजरता है। तो अगर हम कहें कि विकास कहें, पहली बात तो इस, इसका क्या होता है, यह एक निश्चित क्रम में होता है, ठीक है। और यह क्या होता है, सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। और जो इसमें जो मांसपेशियां हैं, पहले बड़ी मांसपेशियों पर पकड़ होती है, उसके बाद छोटी मांसपेशियों पर होती है, ठीक है। और क्रियात्मक विकास मांसपेशियों एवं तंत्रिकाओं की परिपक्वता मतलब मैचुरेशन पर भी निर्भर करता है। और फिर पांचवा पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा, क्रियात्मक विकास में व्यक्तिक विभिन्नताएं पाई जाती हैं। हर व्यक्ति विशेष है, इसलिए सबकी अलग-अलग विशेषताएं होती हैं। अगला प्रश्न है, कपड़ा, तंतु या रेशा या बुनाई या वयन के लिए योग्य द्रव्य, इनके लिए यह व्यापक नाम है। कपड़ा, तंतु या रेशा या बुनाई, ठीक है, कप मतलब फाइबर है आपका वीविंग है, आपका यान है और जो फाइव हाँ और आपका फैब्रिक है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं, इनके लिए एक व्यापक नाम क्या है? तागा है, फेल्टिंग है, बुनाई है, इनमें से कोई नहीं है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है तागा। इसके लिए कौन सा नाम है? तागा जो है धागा, यान की बात करें तो यह क्या है? एक व्यापक नाम है। रेशे के पास पास सटाकर समांतर करके उन्हें खींचकर या ऐठन व बल देकर बटते हैं, जिससे अविरल लंबाई के धागे का निर्माण होता है, जिसे यार्न सूत या धागा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यार्न सूत या धागा कहा जाता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला है, हरित क्रांति का विस्तृत प्रभाव किस पर अधिक पाया जाता है? चावल और गेहूँ पर, केवल चावल पर, ठीक है। तो और इसके आगे भी दो ऑप्शन दिए हुए हैं, तो अभी मैं आपको उसको बताती हूँ कि जो हरित क्रांति है उसका प्रभाव किस पर सबसे ज़्यादा पाया जाता है। यहीं पे ऑप्शन तो यहीं पे बता देती हूँ, चावल और गेहूँ पर हरित क्रांति का प्रभाव ज़्यादा पाया जाता है। अगला है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। स्वच्छता संरक्षण एवं जल आपूर्ति किस किसके कार्य हैं? पंचायत के, पंचायत समिति के, जिला परिषद के या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है पंचायत के। स्वच्छता संरक्षण एवं जलापूर्ति किसके कार्य हैं ग्रामीण स्तर पर? तो यह किसके? पंचायत के कार्य हैं। सबसे पहले पंचायती राज की स्थापना 2 अक्टूबर कब हुई है? पंचायती राज की स्थापना आप नोट डाउन करें। पंचायती राज की स्थापना 2 अक्टूबर सन उन्नीस सौ उनहत्तर में सबसे पहले कहाँ ये हुई? राजस्थान राजस्थान के नागौर जिले में सबसे पहले ये लॉन्च की गई। पंचायती राज्य से तात्पर्य है कि पंचों का फैसले या शासन। पंचायती राज त्रिसूत्रीय प्रणाली के अंतर्गत तीन लोकतंत्रीय संस्थाओं की स्थापना की गई, ग्राम स्तर, प्रखंड स्तर या जिला स्तर। त्रिसूत्रीय है, ठीक है। और इसमें कौन कौन? ग्राम स्तर है पहला, ग्राम स्तर पर, फिर प्रखंड स्तर पर जिसको हम ब्लॉक लेवल पे कहते हैं, फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। तो ये तीन प्रकार की जो लोकतंत्रीय संस्थाओं की स्थापना है उसके अंतर्गत तीन सूत्रीय प्रणाली में ये तीन चीजें आती हैं। अगला है, अगर किसी व्यक्ति को अचानक रासायनिक दाह हो जाता है तो तुरंत क्या किया जाना चाहिए? अगर किसी व्यक्ति को अगर रासायनिक दाह हो जाएगा तो उसको क्या किया जाना चाहिए? प्रभावित भाग को हल्के डिटर्जेंट से धोएँ और सहायता पहुँचने तक इसकी मालिश करें। प्रभावित भाग पर हल्के गर्म पानी को काफ़ी मात्रा में डालें, सहायता पहुँचने तक इसे ढक दें। सहायता पहुँचने तक गर्म पानी की काफ़ी मात्रा डालें, सहायता पहुँचने तक ठंडे पानी की काफ़ी मात्रा डालें। तो यहाँ पर ये है कि अचानक अगर रासायनिक दाह हो जाता है तो सबसे पहले प्रभावित भाग को हल्के डिटर्जेंट से धोएँ और सहायता पहुँचने तक इसकी मालिश करें। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट हो जाता है। अगर कोई गहना या कपड़ा वहाँ पे है तो तुरंत ही उसको शरीर से अलग कर दें और उससे एक मतलब कि एक ड्रेसिंग या एक साफ कपड़े से शिथिल क्षेत्र को लपेट दें, मतलब हल्का लपेट दें। यदि जलन सतही है तो आप एक आ, ओटीसी मतलब अगर ऊपर ऊपर जलन है तो आप एक दर्द निरोधक दवा भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आंकड़ों में बहुलक। बहुलक मैंने आपको पहले बता दिया जिसकी बारंबारता सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है। अ, मतलब श्रेणी जो, जो कि पदमाला श्रेणी श्रृंखला में जिस मूल्य की आवृत्ति सबसे अधिक होगी उसी को क्या हम कहते हैं, मोड, बहुलक या क्या कहते हैं, मोड कहते हैं। और ये जो श्रृंखला है इसमें आठ की आवृत्ति बार बार की गई है, चार बार की गई है, इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर आठ हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन सी इकाई पानी के गंदलेपन को मापने के लिए प्रयुक्त नहीं है? तो पानी के गंदलेपन को मापने के लिए कौन सी इकाई यहाँ पर उपयुक्त नहीं होगी? तो ये जो एटीयू है यह उपयुक्त नहीं है, बल्कि एनटीयू, जेटीयू और एफटीयू ये पानी के गंदलेपन को नापने की इकाई है। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। क्या ऑप्शन नंबर डी आपका एटीयू पानी के गंदलेपन को नापने की इकाई नहीं है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, आवश्यक वसीय अम्ल निम्न विटामिनों के अवशोषण में सहायक होता है। मतलब जो हमारे एसेंशियल फैटी एसिड्स हैं वो कौन से विटामिन के अवशोषण में सहायक होते हैं? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। जितनी भी हमारे विटामिन हैं सभी के अवशोषण में वह सहायक होती हैं। आपकी vitamin A, vitamin A, D, E, K और बी और सी, अगर ये मतलब जल में और वसा में दोनों सारे घुलनशील विटामिन होते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। कौन से प्रदूषण से व्यक्ति के घुटन, सिर दर्द, अतिसार, भारीपन, भूख न लगना आदि लक्षण देखने को मिलते हैं? जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, इनमें से सभी। तो यहाँ पर करेक्ट होता है ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाता है, वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण एक ऐसी स्थिति है जिसमें बाह्य बाह्य वायुमंडल में ऐसे अवशिष्ट एकत्र हो जाते हैं जो मनुष्य एवं अन्य जीवों तथा उनके पर्यावरण के लिए हानिकारक प्रभाव उत्पन्न करते हैं। वायु प्रदूषण से व्यक्ति के घुटन, सिरदर्द, अतिसार, भारीपन, भूख न लगना आदि समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। अगला है, सबसे अधिक मजबूत रेशा कौन सा है? नायलॉन का है, रेयॉन का है, फ्लैक्स का है या एक्रेलिक का है? तो सबसे अधिक मजबूत रेशा जो है वो ऑप्शन नंबर ए जो है नायलॉन का रेशा है, जिसको कि जादुई रेशे के नाम से भी जाना जाता है और यह सुगम जीवन की रेशे की संज्ञा भी इसे देते हैं। वास्तव में नायलॉन वैज्ञानिकों के प्रयास से जादुई चिराग से उत्पन्न रेशा है, जिसकी चमक, शक्ति, मजबूती, लचीलापन, कोमलता, कार्यक्षमता, सौंदर्य, स्थायित्व आदि का कोई मुका-, कोई भी प्राकृतिक रेशा मुकाबला नहीं कर सकता। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। आइसक्रीम में आमतौर पर मिलाए जाने वाला अपमिश्रण कौन सा है?
एजमोन ऑयल, मसले हुए आलू, कैस्टर्ड ऑयल या मैट मैटनियल येलो। तो यहाँ पर आइसक्रीम में आमतौर पर मिलाया जाने वाला अपमिश्रक मसले हुए आलू, ऑप्शन नंबर बी जो है वह करेक्ट हो जाता है। बाईस जोड़े क्रोमोजोम को जाना जाता है ऑटोसोम्स के नाम से, जीनोम्स के नाम से, लिंक क्रोमोसोम्स के नाम से, इनमें से कोई नहीं। तो जो ये बाईस जोड़े क्रोमोसोम को किस नाम से जानते हैं हम? ऑटोसोम्स के नाम से जाने जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो समजात गुणसूत्र या ऑटोसोम्स जो है वो बाईसवां जोड़ा कहलाता है, लेकिन जो तेईसवां जोड़ा है उसको हम किस नाम से जानते हैं? वो जो तेईसवां जोड़ा है उसको क्रोमोसोम को पुरुष एवं महिला में भिन्न होता है और तेईसवें जोड़े महिला में एक्स एक्स और तेईसवें पुरुष में एक्स वाई होते हैं। तो वो तो आपका लिंग निर्धारण वाला हो गया। ऑटोसोम्स होते हैं जो वो क्या एक समान होते हैं, जिन्हें समजात गुणसूत्र या ऑटोसोम्स कहते हैं। तो बाईस जोड़े क्रोमोसोम क्या है? ऑटोसोम्स है, और जो तेईसवां जोड़ा है वो ही लिंग निर्धारण करता है। ठीक, तो यहाँ इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर खत्म होता है। पढ़ाया हुआ पसंद है तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दें और जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर नोटिफिकेशन आपके पास नहीं आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल पर जा करके आप देखें, वीडियो डेली अपलोड हो रही है और आपको उससे पढ़ने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। Okay, thank you.